वो मेरी सलाह लेने के बहाने मुझे देखने आया। हम शॉपिंग करने के बहाने आपसे मिलने आए। वो काम करने के बहाने पार्टी से जल्दी चले गए। वो खाना खाने के बहाने घर पर वापस आ गया। ऐसे सेंटेंसेस हमारी डेली कॉन्वर्सेशन में बहुत बोले जाते हैं। इंग्लिश में हम इन्हें कैसे ट्रांसलेट करेंगे, चलिए देखते हैं। के बहाने या फिर का बहाना बनाकर, जैसे वो काम के बहाने पार्टी से जल्दी चले गए या तो फिर वो काम का बहाना बनाकर पार्टी से जल्दी चले गए। दोनों तरीके से हम ऐसे सेंटेंसेस को बोलते हैं। इंग्लिश में हम इसके लिए यूज़ करते हैं onthepretextof। onthepretextof। चलिए देखते हैं स्ट्रक्चर क्या है, ऐसे सेंटेंसेस को कैसे बनाया जाता है। सो गाइस, ऐसे sentences को बनाने के लिए सबसे पहले हम यूज़ करेंगे सेंटेंस जो किसी भी टेंस में हो सकता है। उसके बाद यूज़ करेंगे का बहाना बनाकर या फिर के बहाने, onthepretextof। उसके बाद यूज़ करेंगे first form of verb ING के साथ, मतलब जेरंड जिसे हम बोलते हैं। उसके बाद हम यूज़ करेंगे ऑब्जेक्ट। चलिए एग्जाम्पल्स की हेल्प से समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, वो मेरी सलाह लेने के बहाने मुझे देखने आया। He came to see me on the pretext of taking my advice. यहाँ पे फर्स्ट सेंटेंस है हमारा he came to see me, ये हमारा सेंटेंस है जो पास्ट में है। फिर onthepretextof structure, उसके बाद टेकिंग, टेक के साथ ING, first form of verb के साथ ING, taking my advice, क्या लेने के बहाने, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है my advice. He came to see me on the pretext of taking my advice. हम शॉपिंग के बहाने आपसे मिलने आए। We came to meet you on the pretext of shopping. We came to meet you on the pretext of shopping. वो काम करने के बहाने पार्टी से जल्दी चले गए। They left the party early on the pretext of working. They left the party early on the pretext of working. वो खाना खाने के बहाने घर पर वापस आ गया। He came back at home on the pretext of eating food. He came back at home on the pretext of eating food.
So friends, ये था आज का स्ट्रक्चर विद एग्जाम्पल्स हमने सीखा। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा, आपको ये video पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो please like and subscribe my channel for more content. Next मिलते हैं न्यू video में न्यू स्ट्रक्चर के साथ। Till the time all the best, good luck, bye bye.